प्रिंस मेरा बेशक बेहन तुने तोड़ दी हो सासों की दोरी मगर जमाने के पत्थर दिलों को तुने ही बिगलाया है शायद मैं इससे जादा कुड़िया के लिए कुछ और ना लिक सकूँ क्योंकि हिमाचल की इस बेटी ने अपनी जान देकर पत्थर दिलों को रोने पर मचबूर कर दिया है वो लोगों को बोलना सिखा गई चुर्म के खिलाफ आवाज उठाना सिखा गई सिसकती जिन्दगियों के लिए इनसाफ की आवाज बनना सिखा गई और हिमाचल की इस बेटी की आवाज हिमाचल एकस्परिस के साथ साथ पूरा हिमाचल बनने लगा है हिमाचल एकस्परिस ने अपने इस बहन को इंसाफ दिलाने और उसकी लड़ाई ल़ने का बीड़ा उठाया था आज हिमाचल एक्स्प्रिस की लडाई पूरे सूबे की लडाई बन गई है हर नुकड और गली पर गुडिया के भाई नज़र आते हैं हर चोराहे पर उसकी बहने दिखाई दे रही है हर सबक पर उसके माबाप खड़े है शायद अब इनसाफ की लडाई लड़ी जाएगी देखिए जरा इस लजारे को देखिए ये किराए पर लाए हुए राजुनी थी के भाड़े के टक्टू नहीं है ये इनसाफ की देवी की आँखों पर जो काली पट्टी बंदी है उस पट्टी को उखाड फैकने वाले चंद सहलाब की आवाज है ये कुनहगारों को उनके नापाग काम करने की सजा दिलाने की बांग करने वाले मचमे की तहार है सबके लबों पर बस एक ही पुकार है कुनहगारों को फासी दो अजमत के लुटेरों को किसी भी कीमत पर पक्षा नहीं जाए इन दरिंदों को पता तो चले की आखिर इन्होंने कितना घिनोना काम किया है हिमाचल एक्सप्रेस फिर आपसे दर्खवास करता है कि अपने इस गुसे को ठंडा न होने दीजिएगा शान्ती पूरवक ठंग से कानून के दायरे में रहे कर अपनी बेहन की लड़ाई को तक तक लड़ते रहे जब तक उसको इनसाफ नहीं में जाता हम वादा करते हैं हिमाचल एक्सप्रेस हर कदम पर आपके साथ है अपनी बेहन के साथ है और हर उस भाई बेहन और माबाब के साथ है जो गुडिया के लिए लड़ाई लड़ भए है हिमाचल एक्सप्रेस के लिए प्रीस महरा हिमाचली के साथ महम्माद आरिफ औरैशी ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे हिमाचल एक्सप्रेस के साथ जैहिन